मैं बिल्कुल फिट हूं। Fitness के कारण कप्तानी से हाथ धो बैठने के बाद Hardik पांड्या ने खोल दिए अपने खिलाफ साजिशों के पोल। हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। इस वक्त Hardik पांड्या की जो Fitness है वो चर्चाओं का विषय बन बैठी है, क्योंकि इसी Fitness के कारण वो Hardik पांड्या जो भारतीय टीम के उत्तराधिकारी थे T20 world cup 2024 में, वो Hardik पांड्या जो उपकप्तान थे T20 world cup 2024 में, वो Hardik पांड्या जब Rohit Sharma ODI world cup 2023 की तैयारी कर रहे थे तो T20 format में भारतीय टीम का नेतृत्व कर रहे थे। वो Hardik पांड्या जिन्होंने आईपीएल 2024 में मुंबई इंडियंस का नेतृत्व किया, रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाया गया, बेइज्जत किया गया और Hardik को कप्तान बनाया गया। वो Hardik पांड्या जिन्होंने गुजरात टाइटंस को एक टाइटल जितवाया, दूसरे में फाइनल में पहुंचाया, उस Hardik पांड्या को Fitness के कारण भारतीय टीम का T20 कप्तान नहीं चुना गया। ये उनको कारण बताया गया कि आप पूरी तरीके से फिट नहीं रहते हैं, आप कभी भी चोटिल हो जाते हैं और T20 world cup के दौरान अगर आप चोटिल हो गए तो पूरा का पूरा समीकरण बदलना पड़ेगा। और हम जो अभी तक आपके ऊपर इन्वेस्ट करना चाह रहे थे, हम जो अभी तक आपको रोहित का उत्तराधिकारी देख रहे थे, हम जो अभी तक आपको भविष्य का कप्तान देख रहे थे, अब आपको कप्तानी नहीं सौंपने वाले हैं क्योंकि Fitness की समस्या आपके साथ बनी रहती है। इस बात को लेकर Hardik पांड्या जरूर मायूस हुए होंगे, क्योंकि वो मानकर चल रहे थे कि जब रोहित शर्मा कप्तानी छोड़ेंगे तो वही कप्तान बनेंगे। क्योंकि T20 world cup 2024 की बात करें तो Hardik पांड्या की परिस्थितियां काफी विपरीत थी। यह माना जा रहा था कि 2024 T20 world cup में ही उनको उपकप्तानी से हटा दिया जाएगा, लेकिन जब वहां पर बीसीसीआई ने विपरीत परिस्थितियों के बावजूद Hardik पांड्या को बैक किया तो यह लग गया कि नहीं, बीसीसीआई बैक करेगा Hardik पांड्या को। T20 world cup के बाद जब कप्तान रोहित ने संन्यास का ऐलान किया तो सब मानकर चल रहे थे कि अब कप्तान Hardik ही होने वाले हैं, क्योंकि जब ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 की तैयारी रोहित कर रहे थे तो Hardik ही उपकप्तान थे, कप्तानी कर रहे थे, और फिर ODI T20 world cup 2024 में भी Hardik ही उपकप्तान थे। लेकिन Hardik को Fitness का कारण बताकर अब लगभग हटा दिया गया और उनके जगह सूर्यकुमार यादव को भारतीय टीम का कह सकते हैं कप्तान नियुक्त कर लिया गया। Hardik पांड्या को जब यह कारण बताया गया तो उन्होंने एक पोस्ट कर दिया है और यह पोस्ट Fitness को लेकर किया है। अगर हम इस पोस्ट की बात करें तो उन्होंने जर्नी को शो किया है। 2023 वर्ल्ड कप के बाद जब वो अनफिट हो गए थे, चोटिल हो गए थे, उसके बाद उनका वेट गेन हो गया, तो वो पोस्ट करते हुए उसके साथ नया अपना तस्वीर पोस्ट करते हुए दिखाया कि हार्ड वर्क हमेशा काम देता है, आपको Fitness पे वर्क करना चाहिए, आप जरूर एक दिन फिटर फिटेस्ट साबित होंगे और वो मैंने अचीव कर लिया है। मैं बिल्कुल ही फिट हूं इस वक्त और ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 से स्थितियां परिस्थितियां मेरी बिल्कुल अलग हैं, मैं अब चुस्त तंदुरुस्त हूं।
ये पोस्ट एक ऐन मौके पर किया है Hardik पांड्या ने। आप समझ सकते हैं इशारों इशारों में बहुत कुछ इस पोस्ट के जरिए बयां करना चाहते हैं। वो ये सबको बताना चाहते हैं कि फिटनेस तो एक बहाना है, लोग मुझे कप्तानी देना ही नहीं चाह रहे। सिलेक्शन कमेटी हो या कोच हो, वो मुझे कप्तान के तौर पे देखना ही नहीं चाह रहे हैं। फिटनेस तो सिर्फ और सिर्फ बहाना है, मैं बिल्कुल फिट हूं। T20 world cup 2024 के पूरे के पूरे मैच मैंने खेले हैं, उसके अलावा वो IPL के मैचेस खेले, लगातार मैचेस मैं खेलते आ रहा हूं, किसी भी मैच में मैंने आराम नहीं लिया है और पूरी तरीके से मैं गेंदबाजी भी कर पा रहा हूं, बल्लेबाजी भी कर पा रहा हूं। और उन्होंने ताजा तस्वीर भी शेयर की है जिसमें वो दिखाते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं फिट हूं, फिटनेस की कोई समस्या नहीं है और आगे भी नहीं आने वाली है, लेकिन ये मेरे खिलाफ साजिश की गई है, बड़ा षड्यंत्र रचा गया है, फिटनेस को बहाना बनाया गया है, जिस वजह से मुझे कप्तान बनना चाहिए था, लेकिन साजिशों के कारण मैं कप्तान नहीं बन पाया। यह Hardik पांड्या का इंस्टाग्राम पोस्ट है। हालांकि इस पोस्ट में उन्होंने फिटनेस को लेकर जागरूकता एक कह सकते हैं तरीके से फैलाई है, लेकिन ये जो टाइमिंग है इस पोस्ट का, ये दर्शाता है कि वो इशारों इशारों में बहुत कुछ कहना चाह रहे हैं। वो बताना चाह रहे हैं कि फिटनेस तो एक बहाना है, बाकी साजिशों के कारण उनको कप्तानी से हटाना है। तो Hardik पांड्या के लिए जरूर सेटबैक आप कह सकते हैं लगा। अब ये जो पोस्ट है ये भी दर्शाता है कि भैया फिटनेस तो सचमुच बहाना है। कारण ये भी बताया जा रहा है कि ड्रेसिंग रूम में Hardik पांड्या की कप्तानी को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है काफी खिलाड़ियों द्वारा। काफी कुछ वहां पर फीडबैक भेजा गया सिलेक्शन कमेटी को कि नहीं, Hardik पांड्या की कप्तानी उतनी सूटेबल नहीं है। मुंबई इंडियंस में जो लचर प्रदर्शन था बतौर कप्तान उनका, वो भी एक कारण बना है। मुंबई इंडियंस का जो ड्रेसिंग रूम दो खेमे में बट गया था, उन चीजों को भी देखकर बीसीसीआई के जो सिलेक्शन कमेटी के मेंबर्स हैं वो भी थोड़े परेशान और चिंतित दिखे कि कहीं भारतीय टीम का अगर उनको कप्तान बना दिया गया, ड्रेसिंग रूम दो भागों में बट गया, फीडबैक लिया गया खिलाड़ियों द्वारा, तो वहां पर कुछ खिलाड़ी उनकी कप्तानी के स्टाइल से संतुष्ट नहीं थे। ये बड़ा कारण है। कारण उनका फिटनेस नहीं है, क्योंकि वो तो चोटिल काफी वक्त से चलते आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद उनको T20 world cup 2024 का कप्तान बनाया गया। उसके बावजूद उनको रोहित की अनुपस्थिति में भारतीय टीम की कमान थमाई गई। मुंबई इंडियंस ने उनके ऊपर भरोसा जताया, तो फिर एकाएक फिटनेस कारण नहीं बन सकता उनको कप्तानी से हटाए जाने के लिए। कारण तो यही है कि भैया ड्रेसिंग रूम में उनका स्टाइल एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। काफी खिलाड़ियों का फीडबैक सिलेक्शन कमेटी और कोच को गया, उस फीडबैक को देखते हुए, मद्देनजर रखते हुए मुंबई इंडियंस के परफॉर्मेंस को Hardik पांड्या को कप्तानी से हटाया गया है। वहीं लगभग सूर्यकुमार यादव भारतीय टीम के T20 कप्तान। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताइएगा कि इस पोस्ट के Hardik के क्या मायने हैं, क्या उनके साथ साजिश हुई है या फिर सही फैसला लिया गया। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।